दोस्तों, दिल्ली में मंगलवार से Night Curfew लगा दिया गया है, यानी कि रात को 10 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक कोई भी व्यक्ति अपने घर से नहीं निकल सकता, घर के अंदर ही रहना है। वो जहाँ भी है वहाँ पर ही उसको रहना है, वो सड़क पे नहीं निकल सकता। क्योंकि दोस्तों पूरे भारत में ही अब कोरोना के पेशेंट बढ़ते जा रहे हैं, कोरोना के जो मामले हैं, केसेस है, वो बढ़ते जा रहे हैं। पंजाब ने भी अभी अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ ठीक 10 मिनट पहले ही पंजाब ने भी ये अनाउंस कर दिया है कि वो रात को 9 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक पूरे पंजाब में Night Curfew लगा दिया गया है। पर दोस्तों मान लीजिए आपको कभी कुछ दिक्कत होती है रात को 10 बजे के बाद, भगवान न करे कभी कुछ दिक्कत हो जाती है आपको, या फिर आप सफ़र कर रहे हैं, टिकट ऑलरेडी बुक है, आपको एयरपोर्ट जाना है, रेलवे स्टेशन जाना है, या फिर आपको हॉस्पिटल जाना है, आ, कुछ ज़रूरी सामान लेने जाना है, उसके लिए ज़रूरी होता है e-pass. तो कैसे जाए, कैसे कोई व्यक्ति मतलब अपने ज़रूरत की चीज़ें पूरी करने के लिए रेलवे स्टेशन जाना है, एयरपोर्ट जाना है, मेडिकल की सुविधा लेने जाना है, कैसे e-pass बनाया जाए दिल्ली सरकार द्वारा। दिल्ली सरकार ने एक सुविधा दी है अपने website के थ्रू, जिसके माध्यम से आप e-pass बना सकते हैं और अपने जो ज़रूरी काम है वो आप कर सकते हैं। पूरी डिटेल में आपको बताऊंगा। और मेट्रो के भी नए रूल लागू हो गए हैं। ये जो आपका Night Curfew है इसके दौरान मेट्रो ने नया नियम जारी किया है, वो नियम भी मैं वीडियो में आपको आगे बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं मेट्रो के नए नियम की। मेट्रो ने अनाउंस कर दिया है कि 30 अप्रैल तक मेट्रो में कोई भी आदमी 10 बजे के बाद सफ़र नहीं कर सकता है। सिर्फ वो लोग सफ़र कर सकते हैं जिसके पास e-pass है या फिर वो essential service से जुड़ा हुआ हो, कोई भी essential service देने जा रहा हो वही आदमी मेट्रो में सफ़र कर सकता है 10 बजे के बाद, या फिर उसके पास e-pass हो। उसके अलावा कोई भी आदमी मेट्रो परिसर के आसपास 10 बजे के बाद नज़र नहीं आना चाहिए। अब बात करते हैं essential service में कौन-कौन आता है। Essential service में जो लोग एसेंशियल गुड्स बेच रहे हैं, जैसे कि groceries, फ्रूट्स, वेजिटेबल, मिल्क और मेडिसिन, इन सबको 10 बजे के बाद सड़क पे घूमना अलाउड है। घूमना इन द सेंस ऐसे ही तफरी मारने के लिए घूमना नहीं, मतलब अगर वो सामान बेच रहे हैं या फिर ज़रूरी सामान लेके आने वाले हैं, किसी को देने जाना है, उस काम के लिए वो अलाउड है 10 बजे के बाद essential service के तहत। ऐसे ही तफरी मारने के लिए, घूमने के लिए नहीं। इसके अलावा जो लोग media से जुड़े हुए हैं, इलेक्ट्रॉनिक media या फिर प्रिंट media, कोई भी व्यक्ति अगर इस किसी फील्ड में काम करता है वो भी Essential service में ही आता है और वो भी अलाउड है 10 बजे के बाद रिपोर्टिंग करने के लिए, कहीं कुछ हादसा हो गया वो कवर करने के लिए वो भी जाने को अलाउड है, पर उनके पास e-pass होना ज़रूरी है। इसके अलावा जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स के या प्राइवेट क्लिनिक के doctors, nurses, medical staff, paramedical staffs, ये सारे जो है इनके पास वैलिड आई कार्ड दिखा के ये लोग कहीं भी अपने सर्विस देने जा सकते हैं। अगर दोस्तों मान लीजिए आपकी फ़्लाइट है, ट्रेन है या फिर बस है, आप दिल्ली से कहीं बाहर जा रहे हैं या फिर आप कहीं बाहर से दिल्ली में आ रहे हैं बस, ट्रेन या फिर फ़्लाइट के थ्रू, तो आपको जब आपको कोई पकड़े तो आपको वैलिड टिकट दिखाना है, तभी आप अलाउड है। अगर आपके पास वैलिड टिकट नहीं है तो आप अलाउड नहीं है। वैसे तो नाइन्टी नाइन परसेंट लोगों के पास वैलिड टिकट होना चाहिए अगर वो फ़्लाइट या ट्रेन से आ रहे हैं। तो आपको अगर कोई पकड़े तो वैलिड टिकट दिखा दे कि हाँ मैं सही में इस टाइम पे उतरा हूँ और अभी मैं अपने घर जा रहा हूँ दस बजे के बाद, क्योंकि मेरी फ़्लाइट या ट्रेन या बस ही इसी टाइम पे आई है, तो आपको कुछ नहीं बोला जाएगा। बस आपके पास वैलिड टिकट होना चाहिए। इसके बाद जितने भी Essential services है, जैसे कि एटीएम हो गया, एलपीजी गैस स्टेशन हो गया, पेट्रोल पंप हो गया, ये सब खुले रहेंगे, चिंता करने की बात नहीं है। और दोस्तों अगर कुछ अगर किसी का मेडिकल कंडीशन बहुत ख़राब है, प्रेग्नेंट वुमेन है, उसको चेकअप के लिए जाना है, उसको किसी इमरजेंसी ट्रीटमेंट के लिए जाना है, तो वो अलाउड है। प्रेग्नेंट प्रेग्नेंट वुमेन या फिर जिसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है उसको नहीं रोका जाएगा। कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो कि भारत सरकार या दिल्ली सरकार में काम करता है और वो किसी कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन में है, वो अपना वैलिड आई कार्ड दिखा के जा सकता है। और दोस्तों कोई भी डिप्लोमेट है या फिर दूसरे देशों के लिए कोई एक एम्बेसी वगैरह में काम जैसे लोग करते हैं, उनके लिए भी वैलिड आई कार्ड दिखा के जाना अलाउड है। अब दोस्तों बात करते हैं कि आपको e-pass कैसे मिलेगा। e-pass के लिए आप दिल्ली गवर्नमेंट के website में जाइए, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उसमें क्लिक करके आप दिल्ली गवर्नमेंट के website में जा सकते हैं। सबसे पहला लिंक ये आपको दिखेगा कि e-pass के लिए रजिस्टर आप कर सकते हैं, उसमें क्लिक करके आप जो भी डिटेल्स पूछे वो डाल दीजिए और आपको e-pass मिल जाएगा। बहुत ही आसान है, कोई झंझट वाला काम नहीं है। बस जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है उसमें आप क्लिक कीजिए और दिल्ली गवर्नमेंट के website में जाके e-pass बना लीजिए। पर मैं ये रेकमेंड करूँगा कि जब तक बहुत ज़्यादा ज़रूरत ना हो, बहुत ज़्यादा आपको कोई इमरजेंसी ना हो, तब तक आप घर से ना ही निकले तो बेटर है। और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जय हिंद दोस्तों।